नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, मार्केट में इवेंट बहुत हैं और सारे इवेंट को आपको कैप्चर करना है। कुछ इवेंट आपको नहीं पता चल पाते, आप जॉब कर रहे हो, आप देखिएगा ट्रेडिंग में ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हो, एट द टाइम ऑफ देखिएगा जब मार्केट ओपन होता है तब ध्यान दे पाते हो। तो मैं आपसे ये कहता हूँ, 15-20 मिनट 30 मिनट निकालिए हमारे टेलीग्राम चैनल के लिए। रात को अपडेट कर देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, फ्री चैनल है। कोई भी इवेंट अगर आप मिस करोगे ना तो आप हमेशा लगेगा आपको कि आप फ्यूचर एंड ऑप्शन में गैम्बलिंग कर रहे हो, क्योंकि जो इवेंट जानता है वही प्रिडिक्ट कर सकता है कि एक्चुअल में क्या होने वाला है। तो इसीलिए कहता हूं, फेड ने देखिएगा अपना आउटकम दिया, फेड ने अपने मिनट्स दिए, but the thing is Fed ने इस चीज़ को चुप रखा है, यानी साइलेंट मोड में रखा है कि उनका नेक्स्ट मूव क्या नॉर्मल हो गया है, क्या वो कूल ऑफ हो गए हैं, क्या वो पॉज करने जा रहे हैं, नहीं। देखिएगा वेल्स फार्गो ने क्या कहा है यहाँ पे, वन मोर रेट हाइक, ऐसा ही कुछ सिग्नल दिया था फेड ने भी। उन्होंने कहा रिसेशन में हम लोग आ सकते हैं, एक माइल्ड रिसेशन में आ सकते हैं इस साल के अंत तक। सेकेंड थिंग उन्होंने ये कही थी कि इन्फ्लेशन पे काफ़ी काबू कर लिया है, बट स्टिल अभी जर्नी ओवर नहीं हुई है, हमारे टारगेट लेवल से इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसी चीज़ें इम्पैक्ट करती हैं stock market को, आपको पता है। One more rate hike coming अगर की बात हो रही है तो इस समय बिल्कुल भी देखिएगा मार्केट इस मूड और माहौल में नहीं है कि आप इतना ज़्यादा देखिएगा मार्केट को सख्त कर दें, क्योंकि अभी हम लोग को उम्मीद ये है कि अब आप थोड़ा सा पॉज लीजिए और उसके बाद आप कट करना शुरू करिए, ताकि जो बुल ट्रेंड है उसकी कॉन्टिन्यूटी का एश्योरेंस मिल जाए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है। तो वेल्स फार्गो ने देखिएगा क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि हम एक और इंटरेस्ट रेट हाइक देख सकते हैं from the Fed following Wednesday US consumer price index report के बाद। According to them inflation remains too hot for the Fed's liking. तो उन्होंने देखिएगा फेड के मिनट के एनालिसिस के बेसिस पे ये बात कही है, और फेड ने भी ये देखिएगा खुद बात कही है कि लाइक अभी पॉज नहीं सोचा जा रहा है। और सेकंड थिंग क्या है कि अभी हमारा जो इन्फ्लेशन है हमारे टारगेट लेवल से भी अभी काफ़ी दूर है, यानी टू हॉट है, रिमेन्स टू हॉट। अगर यहाँ पे हम थोड़ा सा भी ढीले हुए तो फिर से देखिएगा ये अप ट्रेंड में आ जाएगा। तो इसलिए की कोट्स क्या हैं ये आपको पता होना चाहिए कि आपको DOW JONES पे पूरी नज़र बना के रखनी है, क्योंकि बॉन्ड मार्केट इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट होता है। 5% का सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा आया था, अगर आप देखेंगे सोलह महीने का सबसे लोवेस्ट था, और अगर आप देखेंगे फर्स्ट थ्री मंथ में काफ़ी ज़्यादा देखिएगा यहाँ पे सक्सेस मिली है। बट स्टिल फेड का मानना यही है अभी भी कि अगर हमने थोड़ा सा भी देखिएगा डायरेक्शनल व्यू क्या करा, ढीला किया, तो थोड़ा सा देखिएगा पेन फिर से बढ़ सकता है, और वो ये चाहता नहीं है। तो इसलिए एक 25 बीपीएस का रेट हाइक और एक्सपेक्टेशन की जा सकती है FOMC at the conclusion of its next meeting on May 3।
तो आपको भी पता होना चाहिए कि तीन मई आने में ज़्यादा टाइम नहीं है। पंद्रह देखिएगा, पंद्रह अप्रैल अभी जल्दी जल्दी हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं है। और बैंक निफ्टी में भी momentum according to the bank मिलेगा। तो ऐसे में, ऐसी सिचुएशन में आपको एक चीज़ याद रखनी है, आपको ये चीज़ याद रखनी है बेसिकली कि देखिएगा फेड अगर कहीं पे भी रेट हाइक का बात करता है तो वो मोमेंटम ब्रेक करने वाली अपडेट होगी। जो भी मोमेंटम पंद्रह दिनों में मार्केट बनाएगा उस मोमेंटम को ब्रेक करेगा फेड तीन मई को आके। तो इस पर्टिकुलर अपडेट को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। We think the May three rate hike will be the last of the tightening cycle, यानी कि इसके बाद लगता है कि कोई भी रेट हाइक नहीं होगा। पॉज भी हो सकता है, हो सकता है एक रेट हाइक करने के पास बाद पॉज करें, बट the thing is जो करो और मरो का मैच है, यानी कि इधर वन साइड और इधर अदर साइड वाला जो मैच है वो तीन मई को देखने को मिलेगा, जो कि सबके लिए, ग्लोबल इवेंट के लिए, डोमेस्टिक इवेंट के लिए, मार्केट के लिए, मार्केट के क्लियर मोमेंटम के लिए, बुलिश ट्रेंड के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। Our view is that the FOMC will hold the target range federal fund rate at the पाँच percent, five to five point two five percent. ये अब तक का चालीस साल का रिकॉर्ड ब्रेकिंग देखेगा, इंटरेस्ट रेट होगा, टर्मिनल रेट होगा, और उसके बाद ज़रूरी नहीं है कि ये जल्दी कट करना शुरू कर देंगे, क्योंकि इसके बाद उन्होंने कहा है कि हम इस पे मेंटेन रखेंगे इसको, ताकि देखिएगा इकोनॉमी पेन में आए, और जब वो पेन में आके इन्फ्लेशन को कम कर देगी then after that हम कट करना शुरू करेंगे। जिस तरीके से IT कंपनियों के रिजल्ट आ रहे हैं उस तरीके से यही लगता है कि काफ़ी ले ऑफ्स होना बाकी हैं अभी, और Federal Reserve pause is still coming just not yet. तो अगर आप देखेंगे फेड ने कुछ ऐसे सिग्नल पहले से दे दिए थे कि लाइक आप ये ना सोच के चलो कि हम पूरा सिनेरियो ही दस दिन का ये बना लें कि फेड अब पॉज करने जा रहा है। उन्होंने फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस छोड़ दिया है। हो सकता है वो सरप्राइज भी कर दें सेंट्रल बैंक आरबीआई की तरह कि एकदम से आके पॉज कह दें, और हो सकता है वो इस चीज़ से सरप्राइज कर दें कि हम देखिएगा एक तो लास्ट ये कर रहे हैं पॉइंट टू फाइव का रेट हाइक, और इसके बाद हम जो पॉज है उसको पॉज करके देखिएगा काफ़ी मेंटेन रहेंगे इस साल के अंत तक, इंटरेस्ट रेट वही बनाए रहेंगे, यानी जो टर्मिनल रेट रहेगा वो पाँच से साढ़े सवा पच्चीस, सवा पाँच परसेंट तक का रह सकता है। तो ये कुछ ऐसे इंसिडेंट होने वाले हैं मार्केट में जो आपको केवल दो हफ्ते में देखने को मिलने वाले हैं, और अगले हफ्ते से इसका मोमेंटम आना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे में आपको बॉन्ड मार्केट पे बहुत देखिएगा, बॉन्ड मार्केट पे फोकस करना है, क्योंकि इतने मल्टीपल अच्छे इवेंट हो चुके हैं, बट स्टिल बॉन्ड मार्केट जो है वो कूल ऑफ नहीं हो रहा। मुझे नहीं दिख रहा कि कहीं तीन चार परसेंट की गिरावट आई हो। और अब तो देखिएगा अमेरिका का जो थर्टी ईयर बॉन्ड यील्ड है वो प्लस में आना शुरू हो चुका है, जो कि अच्छी बात नहीं है। तो बॉन्ड मार्केट में अगर कहीं पे भी तीन परसेंट का जंप देखने को मिलता है तो तुरंत अलर्ट हो जाइएगा मार्केट में। और नीचे की तरफ इसमें अगर बड़ा फॉल आता है पाँच सात परसेंट का, तो आप समझ लीजिए कि ये जो बुल ट्रेंड है वो सस्टेनेबल है और फिर आप इस पर भरोसा कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.